हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। आज की वीडियो में हम चैप्टर डिस्कस करेंगे arrangement of word in logical order. इसमें बहुत सारे टाइप्स आते हैं, अलग-अलग टाइप पढ़ेंगे इसके अंडर, जिसमें आज हम स्टार्ट करेंगे टाइप फर्स्ट से, जो कि है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर ऑफ वर्ड्स। ठीक है, अब देखो यहाँ पे अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर ऑफ वर्ड्स से क्या समझते हो आप कि आपको कुछ वर्ड्स दिए होंगे, जिस तरह से ये क्वेश्चन है इसमें कुछ वर्ड्स गिवन है आपको, और आपको इसको आ, किस तरह से अरेंज करना है, आपको इसको अरेंज करना होता है, है ना। क्या करना होता है, अरेंज करना होता है। किस तरह अरेंज करना है आपको, जैसे आप डिक्शनरी में, जैसे कि आप डिक्शनरी जब खोलते हो तो आप सर्च करते हो उसमें वर्ड्स, है ना। तो जो वर्ड्स जो वर्ड पहले आता है उसको आप क्या करते हो, किस तरह से अरे किस तरह से देखते हो, वही उसी ARRANGEMENT में आपको क्या करना है, इनको अरेंज करना है कि डिक्शनरी में सबसे पहला वर्ड जो होगा वो कौन सा आएगा इनमें से, फिर उसके बाद कौन सा आएगा, फिर उसके बाद कौन सा आएगा, और उसके बाद कौन सा आएगा, है ना। तो यानी इन्हें डिक्शनरी के अकॉर्डिंगली हमें क्या करना है, अरेंज करना होता है। तो देखो यहाँ पे जैसे कि एक क्वेश्चन ले लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे पहला क्वेश्चन दे रखा है स्पाइन, स्पाइनल, स्पिनर, स्पिनेट और स्पिंडल। इसको हमें क्या अरेंज करना है, जो कि डिक्शनरी के डिक्शनरी में जो वर्ड पहले आएगा उसको पहले लिखेंगे और जो जो वर्ड बाद में आएगा उसको क्या लिखेंगे, बाद में लिखेंगे। ठीक है, अब देखो आपको इतनी चीज़ तो दिख रही है यहाँ पे कि जो स्पाइन में एस पी आई एन है तीनों में, ये क्या है, कॉमन है, है ना। तो कॉमन वाला पार्ट हम छोड़ देते हैं, जो उसके नेक्स्ट होता है, जो कॉमन के बाद होता है उसको हम कंसिडर करते हैं। जैसे इसके बाद क्या आ रहा है, ई आ रहा है, यहाँ पे ए आ रहा है, यहाँ पे एन आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे क्या आ रहा है, ई आ रहा है, यहाँ पे क्या आ रहा है, डी आ रहा है। तो आपको देखना होगा कि इस अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में सबसे पहला वर्ड कौन सा आता है। तो आपको पता है कि इंग्लिश के अल्फ़ाबेट में सबसे पहला क्या आता है, ए आता है, है ना, फिर आता है डी आता है। तो सबसे पहला जो आपको डिक्शनरी में वर्ड मिलेगा वो क्या मिलेगा, स्पाइनल मिलेगा, और दूसरे में कौन सा मिलेगा आपको, स्पिंडल मिलेगा। ठीक है, क्योंकि एन सॉरी यहाँ पे ई था ना, सी डी है, ठीक है, तो डी वाला वर्ड पहले आएगा किससे, ई वाले से। ठीक है, अब हमने ए वाला भी कर लिया, डी वाला भी कर लिया अरेंज, है ना। अब देखना हमें कि ई वाला, ई वाला और ई वाला, यहाँ पे एन है, यहाँ पे ई है और यहाँ पे भी ई है। तो हमें पता है कि एन तो ई के बाद आता है, तो हमें इन दोनों को कंपैरिजन करना है। इन दोनों को देखो कौन सा पहले आएगा डिक्शनरी में। तो देखो आप यहाँ पे S P I N N E है सिर्फ, और यहाँ पे S P I N E T है। तो जब आप सर्च करोगे वर्ड तो स्पाइन तो पहले ही आ जाएगा, स्पाइनेट आपका क्या आएगा, बाद में आएगा, क्योंकि इसमें टी क्या है, एक्स्ट्रा है। ठीक है, तो यानी यहाँ पे ये थर्ड नंबर थर्ड पोजीशन में आएगा और ये क्या आएगा आपका फोर्थ पोजीशन में आएगा। अब एक ही लास्ट रह गया यहाँ पे स्पिनर, जो कि क्या आएगा, फिफ्थ पोजीशन में आएगा। आगे समझ में। तो इस तरह से आपको देखने होते हैं कि वर्ड किस तरह से हमें डिक्शनरी में अरेंज करते हैं। तो सबसे पहला जो वर्ड हमने अरेंज किया वो क्या किया, spinal, S P I N A L. ठीक है, स्पाइनल के बाद कौन सा आया था हमारा, spindle, S P I N D L E spindle, ठीक है। स्पिंडल के बाद क्या देखा था हमने? Spine, S P I N E spine, ठीक है। स्पाइन के बाद कौन सा था? Spinet, S P I N E T spinet, ठीक है। स्पाइनेट के बाद कौन सा था? Spinner, S P I N N E R spinner, ठीक है। तो पाँच हो गए, one two three four five, तो ये हमारा क्या हो गया? आंसर हो गया। सिंपल, आपको इसी तरह से क्या करना है, जो बाकी क्वेश्चन है इनको भी इसी तरह से आप अटेम्प्ट करोगे। अब देखो यहाँ पे आप देख रहे हो कि इन सारे जो वर्ड्स गिवन है हमें, इसमें आर तो कॉमन ही है सभी में, है ना, आर क्या सभी में कॉमन है। अब इसका जो आर के जो नेक्स्ट है, जो एडजेसेंट वर्ड है, उसको देखो, यहाँ पे आई है, यहाँ पे ई है, यहाँ पे भी ई है, यहाँ पे भी ई है और यहाँ पे यू है। तो यू तो सबसे लास्ट में होगा, क्योंकि यू तो क्या आ रहा है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट में क्या आता है, सबसे लास्ट में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखा हमने कि आई से पहले क्या आएगा, ई आएगा, पर ई क्या है, इन तीनों में ई है, यहाँ पे भी ई है, यहाँ पे भी ई है, यहाँ पे भी ई है। तो इन तीनों में कंपैरिजन करेंगे हम सबसे पहले। तो ई के अगला वाला जो एडजेसेंट है वो कौन है, नेक्स्ट है जो, यहाँ पे एम है, यहाँ पे टी है और यहाँ पे वी है। तो आप बताओ मुझे कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट में सबसे पहला अल्फ़ाबेट कौन सा आता है, एम आता है कि टी आता है कि वी आता है। तो आपको पता है वी तो सबसे लास्ट में आएगा, है ना, M N O P Q R S T, T भी थोड़ा बाद में आएगा, एम सबसे पहले आएगा, है ना। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि सबसे पहला कौन सा आएगा, एम आएगा, यानी रिमूव सबसे पहला आएगा। फिर कौन आएगा आपका, टी वाला आएगा, रेट्रोस्पेक्ट फिर आएगा, है ना, डिक्शनरी में। फिर अगर हम देखें आगे, फिर यहाँ पे क्या आएगा, रिवाइज आएगा, ठीक है। तो तीन हमने देख लिए। अब हमें देखना है कि रिगर आएगा पहले कि र्यूमर आएगा। तो आपको पता है र्यूमर तो बाद ही में आएगा, तो रिगर सबसे पहले आएगा। तो ये हो गया आपका फोर्थ में और ये आ गया आपका फिफ्थ में, ठीक है। तो इस तरह से आपको अरेंज करना होगा इन्हें। तो लिख लेते हैं इसे। देखो सबसे पहली पोजीशन में आएगा रिमूव, ठीक है। फिर सेकंड में आएगा रेट्रोस्पेक्ट, रेट्रोस्पेक्ट, ठीक है। रेट्रोस्पेक्ट के बाद आएगा आपका रिवाइज, और रिवाइज के बाद आएगा आपका रिगर, ठीक है। रिगर के बाद क्या आएगा, rumour, M O U R, okay. तो ये पाँच वर्ड इस तरह से आपके डिक्शनरी में आएँगे, ठीक है। सबसे पहले रिमूव आएगा, फिर रेट्रोस्पेक्ट आएगा, फिर रिवाइज आएगा, फिर रिगर आएगा और फिर र्यूमर आएगा। तो हमने अरेंज कर दिया, ठीक है। अब एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये टाइप वन इसी के साथ क्या हो जाएगा, ओवर हो जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसलिए मैं इसके ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करा रहा हूँ, या आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हो। बस आपको एक कॉन्सेप्ट बताना था कि किस तरह से ये चेक करते हैं हम, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जैसे ग्रामर है, ग्रेनरी है, ग्रैंडुअर है, ग्रैंड है और ग्रैनुअल है। तो आप इसमें क्या देख रहे हो कि जी आर ए तो इसी में सब में क्या कॉमन है, जी आर ए सब में कॉमन है, है ना। जी आर ए तक तो सभी में क्या है, कॉमन है। इसके बाद हम चेक करेंगे जो इसका नेक्स्ट अल्फ़ाबेट आ रहा है, यहाँ पे एम आ रहा है, यहाँ पे एन आ रहा है, यहाँ पे क्या आ रहा है, एन आ रहा है, ठीक है।
फिर यहाँ पे क्या आ रहा है? एन आ रहा है, यहाँ बाकी सभी में एन आ रहा है, बस यहाँ पे एम आ रहा है। तो आपको पता है कि इन इंग्लिश अल्फ़ाबेट में क्या होता है कि एम के बाद एन आता है, यानी एम तो क्या आएगा? सबसे पहले आएगा, यानी ग्रामर यहाँ पे क्या आएगा? सबसे पहला वर्ड होगा आपकी डिक्शनरी में, ठीक है। अब हमें दिख रहा है कि ये एन तक तो सारे कॉमन चल रहे हैं, ये एन तक तो सारे कॉमन चल रहे हैं, है ना। तो इसके जो अगला वर्ड है वो कंपैरिजन करेंगे उसका, जहाँ पे ए है, यहाँ पे डी है, यहाँ पे डी है, यहाँ पे यू है, तो यू तो सबसे लास्ट में आएगा, है ना। अब देखो यहाँ पे ए और डी में से कौन पहले आएगा? ए पहले आएगा, तो ये ग्रैनरी क्या हो गया? सबसे पहले आपको डिक्शनरी में मिलेगा वर्ड, ठीक है। अब आपको सिर्फ इन दोनों को कंपैरिजन करना है, क्योंकि आपको पता है ग्रैनुअल तो सबसे लास्ट में आएगा। तो यहाँ पे देखो ग्रैंड, यहाँ पे भी ग्रैंड, ये पूरा ग्रैंड है और यहाँ पे ग्रैंडुअर है, तो ये एक्स्ट्रा पार्ट आ रहा है। एक्स्ट्रा के लिए आपको और आगे जाना पड़ेगा डिक्शनरी में सर्च करने के लिए, पर ग्रैंड तो सीमित हो गया, फिर ग्रैंड के बाद आपको सर्च नहीं करना पड़ेगा। फिर ये क्या हो गया आपका थर्ड पोजीशन में आ गया, ये फोर्थ पोजीशन में ग्रैंडुअर आ गया और फिफ्थ पोजीशन में क्या आ गया? ग्रैनुअल आ गया, ठीक है। इसे मैं लिख लेता हूँ। देखो सबसे पहला आएगा आपका ग्रामर, ठीक है, ग्रामर। फिर आता है आपका granary, G R A N A R Y, ठीक है, ग्रैनरी। फिर आएगा आपका grand, G R A N D, ठीक है। ग्रैंड के बाद आएगा आपका ग्रैंडुअर और ग्रैंडुअर के बाद आएगा ग्रैनुअल, ठीक है। तो इस तरह से आपके क्या होंगे, वर्ड्स आएंगे आपके डिक्शनरी में। तो टाइप फर्स्ट में इसी तरह के आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर ऑफ वर्ड्स में इनको क्या करना है, अरेंज करना होगा। अब इसका टाइप सेकंड डिस्कस करते हैं हम। देखो ये वाला जो टाइप है आपका, ये है लेटर वर्ड प्रॉब्लम, ठीक है। ये क्या है आपका लेटर वर्ड प्रॉब्लम। तो देखो इसमें किस टाइप के आपके क्वेश्चन पूछे रहते हैं, जरा इसे पढ़ लेते हैं। देखो नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में ऐसे कितने अक्षर के जोड़े बनते हैं जिसमें प्रत्येक में उतने ही अक्षर बीच में हैं जितने की अंग्रेजी की वर्णमाला में है। यानी इंग्लिश के जो अल्फ़ाबेट्स, यहाँ पे आपको क्या बताना है, वो पेयर बताना है, वो जोड़े बताने हैं, जिसमें क्या होगा कि जो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स होते हैं, जैसे A B C D E F G H I, ये क्या इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स है, है ना। तो इंग्लिश के जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो एग्जैक्टली उसके बीच में कितने आ रहे हैं, है ना, वो कि, कितने की गैप में आ रहे हैं, तो वही आपको पेयर बताने हैं। अब इसको समझने के लिए इन क्वेश्चन को करते हैं, है ना, क्योंकि इसमें आपको क्या बताने, पेयर बताने, ठीक है। देखो पहला क्वेश्चन है आपका नेसेसरी। आपको क्या करना होता है इन क्वेश्चन में, आपको जो वर्ड्स गिवन है उसके आगे जो ये जो अल्फ़ाबेट है, ये वर्ड गिवन है, इसमें अलग-अलग अल्फ़ाबेट है, तो ये जो अल्फ़ाबेट है इनके जो अगला जो वर्ड होता है वो आपको बोलना है, ठीक है। और जो मान लो और जैसे यहाँ से आपने स्टार्ट किया, एन से स्टार्ट किया, तो आपको पूरा जाना है यहाँ पे, ठीक है, पूरा पढ़ना है एन से स्टार्ट करके, ठीक है। जैसे कि एम के बाद N O P Q R S T U V, इस तरह से आपको पढ़ना होगा इसमें, ठीक है। याद रखना, एन से स्टार्ट किया तो एन के आगे वाले जो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट आते हैं वो आपको बोलने हैं, और जहाँ पे भी आपको इंग्लिश का अल्फ़ाबेट मिल जाता है जो कि इस पैटर्न में आ रहा है तो वो एक पैर बन जाएगा। अब समझने वाली बात क्या है इसमें, देखो जरा, यहाँ से स्टार्ट किया मैंने, एन से स्टार्ट किया, ठीक है, M N O P Q R S, तो यहाँ पे दिख रहा है आपको एस आ रहा है, यानी एक पेयर तो हमें ये मिल गया, ठीक है, क्योंकि हमने यही तो बताना था कि ऐसे कितने अक्षरों के जोड़े बनते हैं जिसमें प्रत्येक में उतने ही अक्षर बीच में हैं जितने की अंग्रेजी की वर्णमाला में। तो अंग्रेजी की वर्णमाला में इतने ही अक्षर बीच में आएंगे तब जाके ऐसा आएगा, है ना। देखो एन के बाद इतने वर्ड बीच में आएंगे, कुछ भी आएंगे जो भी आएंगे वर्णमाला में, पर उसके बाद तो ऐसे ही आएगा ना। तो यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि ऐसे कितने पेयर हैं कि जो इस रूल को फॉलो करते होंगे जो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो एक तो यही फॉलो कर रहा है M N O P Q R S, है ना, एक जोड़ा ये दिख गया, और दिख रहा है यहाँ पे एस टी यू वी नहीं दिख रहा है, ठीक है। अब देखते हैं आगे देखते हैं, E F G H I J K L नहीं दिख रहा है, ठीक है, नहीं दिख रहा है। C D E F G H I नहीं दिख रहा है, S T U V W नहीं दिख रहा है, एस टी डब्ल्यू वी नहीं दिख रहा है, ए बी सी नहीं दिख रहा है, आर एस नहीं दिख रहा है। अब उल्टा भी जाना है आपको, ये तो मैंने इस, इस, इस डायरेक्शन में गया, अब आपको क्या जाना है, इस डायरेक्शन में भी चेक करना है, इस डायरेक्शन में कोई पेयर एग्जिस्ट तो नहीं कर रहा। तो देखो क्या है, वाई जेड, अब देखो वाई जेड के बाद आप ए में नहीं जाओगे, बस वाई और जेड हो गया ख़त्म, है ना, अब ए में नहीं जाओगे, ठीक है, वाई जेड नहीं है। फिर R S T U V W X Y नहीं आ रहा है कोई भी अल्फ़ाबेट, है ना। फिर चेक करो A B C D E F G नहीं आ रहा है। अगला चेक करो S T U V W X नहीं आ रहा है, S T U V W नहीं आ रहा है, ई एफ जी एच नहीं आ रहा है, सी डी ई नहीं आ रहा है, ई एफ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो रिवर्स में तो कोई भी नहीं आ रहा है। जब हम इधर के साइड गए हुए थे तो एक पेयर हमें मिल गया था, यानी इसके बीच में इक्वल वर्ड आ रहे हैं जो कि हमारे इंग्लिश अल्फ़ाबेट के जब हम बोलते हैं तो उसमें भी इतने ही अल्फ़ाबेट बीच में आएंगे और उसके बाद वो वर्ड आएगा इसमें, ठीक है। आ गया होगा समझ, है ना। अब देखो इसमें क्या देखा हमने कि एक ही पेयर आया तो इसका आंसर क्या हो गया, वन हो गया। तो इस तरह से आपको इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है। इसको अच्छे से समझने के लिए इस वाले क्वेश्चन को भी ध्यान से देखो जरा। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एडिक्वेटली लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, एडिक्वेटली। हमें क्या बताना है कि कितने अक्षर के जोड़े ऐसे बनेंगे जिसमें प्रत्येक में उतने ही अक्षर बीच में आएंगे, है ना, उतने ही अक्षर बीच में आएंगे जैसे कि अंग्रेजी की वर्णमाला में आते हैं, ठीक है। अब देखो जरा ए से काउंट करो, A B C D E F G H I J नहीं आ रहा है। अब हमने ए से तो देख लिया, फिर डी से करूँ, A B C D E, D के बाद ई आ रहा है तो एक पेयर तो ये दिख गया मेरे को, है ना। F G H I J K L नहीं आ रहा है, ठीक है। आगे देखो E F G H I J K L नहीं आ रहा है है ना? E F G H I J K L नहीं आ रहा है। क्यू से देखो P Q R S T देखो एक आ रहा है ना? इसके बीच में एग्जैक्टली उतने ही वर्ड है जो कि इंग्लिश के अल्फ़ाबेट में रह जाते हैं, ठीक है? देखो पी के बाद क्यू आर आना चाहिए था यहाँ पे एस आना चाहिए था, यहाँ पे टी आ रहा है है ना? तो क्यू और टी एक पेयर मिल गया हमें, ठीक है? P Q R S T U V W आगे नहीं आ रहा है, ठीक है? अब देखो U V W X Y Z नहीं आ रहा है। A B C D E नहीं आ रहा है। P Q R S T U V W नहीं आ रहा है। ई एफ़ जी नहीं आ रहा है। एल एम नहीं आ रहा है। अब रिवर्स, इधर से तो हमने देख लिया, अब हम रिवर्स में देखेंगे, ठीक है? कोई पेयर एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है? तो देखो वाई जेड ए नहीं बोलेंगे अब, ठीक है? वाई के बाद जेड खत्म। फिर इसके बाद है L M N O P Q R S T नहीं आ रहा है। L M N O P Q एक आ रहा है ना? L M N O P Q ये तो आ रहा है एक, ये वाला देखो आ रहा है। L M N O P Q Q आ रहा है आर एस टी बाकी नहीं आ रहा है, ठीक है? अब देखो यहाँ पे क्या है E F G H I J K L नहीं आ रहा है। P Q R S T U V W X Y Z नहीं आ रहा है। A B C D E F A B C D E F नहीं आ रहा है। यू वी डब्ल्यू एक्स नहीं आएगा। P Q R S T नहीं आएगा। ई एफ़ जी नहीं आएगा। ए बी सी डी ई नहीं। तो इतने ही पेयर इसमें एग्जिस्ट कर रहे हैं। कितने पेयर देखो यहाँ पे? एक, दो, तीन, यानी इसमें कितने पेयर एग्जिस्ट कर रहे हैं? तीन पेयर एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इन ये जो सेकंड टाइप है, आपको इस तरह की वर्ड प्रॉब्लम इसमें देखने को मिलेगी। दो और एग्जाम्पल ले लेते हैं, फिर इसके बाद ये टाइप हम क्या करते हैं, ओवर करते हैं। अब देखो यहाँ पे क्लिंग और पैराडाइज दे दे रखे हैं, दो वर्ड दे रखे हैं, इनको चेक कर लेते हैं इसी रूल से जो हमने अभी डिस्कस किया। तो यहाँ पे देखो जे के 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 बाद एल, जे के एल, तो एक पेयर ये दिख गया। जे के एल एम एन एक ये दिख गया। जे के एल एम एन एक ये दिख गया, ठीक है। के एल एम एन, ठीक है, एक ये दिख गया। जे के एल एम एन, ठीक है, ओ पी नहीं, आगे नहीं आ रहा है। L M L M N एक ये दिख गया, ठीक है, ओ नहीं आ रहा है। फिर आई जे के नहीं आ रहा है, एम एन ओ नहीं आ रहा है। फिर अब इधर से तो देख लिया हमने इस डायरेक्शन में, अब इस डायरेक्शन में चेक करेंगे। देखो G A B C D F G H I, एक तो ये आ रहा है, ठीक है, जी एच आई जे के, एक ये भी आ रहा है, ठीक है, के वाला भी आ रहा है, जी एच आई जे के, ठीक है, M N O P Q नहीं आ रहा है, एच आई जे के एक ये भी आ रहा है, ठीक है, L M N बाकी नहीं आ रहे हैं, ठीक है, इतने ही आ रहे हैं इसमें, काफ़ी सारे हैं देखो इसमें, तो गिन लो जरा कितने आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसमें कितने आ रहे हैं, छः आ रहे हैं। तो क्लिंग में कितने आ रहे हैं आपके, कैसे कितने पेयर आ रहे हैं आपके, छः पेयर आ रहे हैं। कितने पेयर आ रहे हैं, छः पेयर आ रहे हैं। अब पैराडाइज में चेक करो इसी तरह, देखो पैराडाइज में वर्ड में देखो पी से स्टार्ट करो, पी क्यू आर, एक तो यही आ रहा है, S T U V W, बाकी नहीं आ रहे हैं, है ना। ए बी सी डी, एक ये भी आ रहा है देखो, है ना, A B C D E F G बाकी नहीं आ रहा, R S T U V W नहीं आ रहा, A B C D E ये भी आ रहा है देखो, ए बी सी डी और ई, ई में पहुंच गए ना हम, ए और ए से ई के बीच में उतने ही वर्ड में से यहाँ पे आ रहे हैं जितने की आपके इंग्लिश के अल्फ़ाबेट में आ रहे हैं। तो ए बी सी डी और उसके बाद क्या आता है, ई आता है, तो ये पेयर हमारा हो गया, ठीक है। फिर A B C D E F G H नहीं आ रहा है, आई जे के नहीं आ रहा है, एस टी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इस तरफ देख लिया हमने, अब रिवर्स डायरेक्शन में देखो E F G H I J K नहीं आ रहा है, S T U V W नहीं आ रहा है, आई जे के नहीं आ रहा है, A B C D E R नहीं आ रहा है, ए बी सी नहीं आ रहा है, आर एस टी नहीं आ रहा है, ए बी सी नहीं आ रहा है। तो सिर्फ इस डायरेक्शन में आया, इस डायरेक्शन में कोई भी हमें पेयर नहीं मिला। तो अब गिन लो जरा कितने पेयर मिले हमें, एक दो तीन, कितने पेयर मिले इसमें, तीन पेयर, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। तो हमने क्या देखा, टाइप फर्स्ट देखा और टाइप सेकंड देख लिया है, जिसमें टाइप सेकंड में हमने लेटर वर्ड प्रॉब्लम देखी है जो कि इस तरह से आपको दिखाई देंगी, ठीक है। अब इसमें देखो टाइप थर्ड देखते हैं हम। देखो इसमें अब टाइप थर्ड डिस्कस करेंगे हम, जो कि है वर्ड फॉर्मेशन, ठीक है। आपको कुछ एक वर्ड गिवन होगा और जैसे ये वर्ड गिवन है आपको और उसी से रिलेटेड आपको कुछ वर्ड्स गिवन होंगे, है ना, जो कि ऑप्शन में होंगे आपके, और आपको इसमें दो टाइप से पूछा जा सकता है। जैसे पहला टाइप में ये पूछा जा सकता, जा सकता है कि find the word which can not be formed using the letter of a given word, यानी ये गिवन वर्ड के लेटर से इनमें से कौन सा वर्ड जो है फॉर्म नहीं हो सकता है, वो आपको इसमें बताना है, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन में, ठीक है। दूसरा इसमें क्या आ सकता है कि आपको आ, कुछ ये जो वर्ड दे रखा होगा इसके लेटर से इसमें से कौन सा वर्ड फॉर्मेशन हो सकता है वो बताना होगा, ठीक है। तो दो एग्जाम्पल मैं इसके ले लेता हूँ और दो एग्जाम्पल उसके ले लेता हूँ और उसी के साथ फिर ये टाइप हमारा क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा वर्ड फॉर्मेशन का, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है और हमारे क्वेश्चन में बोल रखा है which can not be formed, है ना, यानी इस वर्ड से, इस वर्ड वर्ड के लेटर से इनमें से कौन सा वर्ड फॉर्म नहीं हो सकता है वो आपको बताना है, ठीक है। तो देखो S U C T I O N suction, S U C T I O N, तो सक्शन तो बन सकता है, ये तो बन सकता है, ठीक है। कॉइन्स हमें क्या बताना है कौन सा नहीं बन सकता है, तो कॉइन्स देखो C O I N S, C O I N S, coins भी बन सकता है, है ना। Caution C ए तो है नहीं ना इसमें तो कॉशन नहीं बन सकता है, ठीक है। तो हमें वर्ड मिल गया कॉशन नहीं बन सकता है। फिर भी ये चेक कर लेते हैं, नोशन बन रहा है, N O T I O N, तो नोशन भी बन रहा है, है ना। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी हो गया, जो कि है कॉशन, ठीक है। अब इंडे इंडेवर में देखो इनमें से कौन सा वर्ड नहीं बन सकता है, तो देखो जरा, drove, D R O V E, D R O V E, तो ड्रोव तो बन सकता है। ड्राउन देखो, डी आर ओ, अब यहाँ पे देखो आपको ड्राउन में डब्लू नहीं दिखाई दे रहा है इसमें, है ना। एंडेवर में डब्लू कहीं पे भी नहीं है, तो ड्राउन तो कहीं पे बन बन नहीं सकता। Round R O U N D, तो राउंड तो बन सकता है। Devour, D E V O U R तो बन सकता है, ठीक है। तो राउंड इसमें क्या हो गया, सॉरी ड्राउन इसमें क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे तो हमने देखा which can not be form. अब हम देखेंगे दो वर्ड ऐसे जिस जो कि फॉर्म हो सकते हैं, है ना। हमें उन ऑप्शंस में वो बताना होगा कि उन उन ऑप्शन में बाकी तीन ऑप्शन ऐसे दिए रहेंगे जो कि फॉर्मेशन नहीं होगा, और एक ऑप्शन ऐसा दिया होगा जो फॉर्म हो रहा होगा, ठीक है। तो देखो उसे, देखो अब दो वर्ड इसमें क्या क्वेश्चन में गिवन है, find the word which can be formed by using the letter of the given word. यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वर्ड है जो कि फॉर्म हो सकता है इनके इसके लेटर को यूज़ करते हुए, ठीक है। तो देखो सोनाम्बुलिज्म है, ठीक है। इसमें देखो biome, B I O M E, B I O M E नहीं है इसमें, तो ये फॉर्म नहीं हो सकता है। हमें बताना है कि कौन सा फॉर्म हो सकता है। Basal, B A S A L नहीं है इसमें, एल है, B sorry B A S, B A S दूसरा ए नहीं है, है ना। यहाँ पे दो ए चाहिए थे पर ये है नहीं, तो ये भी फॉर्म नहीं हो सकता। Soul, S O U L, तो सोल भी फॉर्म हो रहा है, तो सोल तो फॉर्म हो रहा है ना, यही हमें बताना था कि कौन सा फॉर्म हो रहा है, तो सोल यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। नेम्स एन ए एम ई इसमें है नहीं, तो ये फॉर्म नहीं हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसमें क्या हो गया, करेक्ट आंसर, यानी सोनाम्बुलिज्म के वर्ड को यूज़ करते हुए सोल हम बना सकते हैं, ठीक है। अब देखो राइनोसोरस में देखो R E N L, R E N A तो है नहीं, तो ये बन नहीं सकता। H I N D, H I N D है नहीं, तो ये नहीं बन सकता। S O R L, S O R L है नहीं, तो ये नहीं बन सकता। हॉर्स ही बनेगा, एच ओ आर एस और ई, तो हॉर्स क्या हो गया इसका करेक्ट आंसर हो गया, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका क्या है, करेक्ट आंसर हो गया। तो इसी के साथ हमने टाइप थर्ड देख लिया, वर्ड फॉर्मेशन, ठीक है। अब इसके बाद टाइप फोर डिस्कस करते हैं। इसके बाद हम देखेंगे टाइप फोर्थ डिटेक्शन बेस्ड। ये वाला जो टाइप है आपका वो है डिटेक्शन बेस्ड। इसमें आपको कुछ गिवन रूल होगा और उस रूल को फॉलो करते हुए जो ऑप्शन होंगे वही उसमें क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। आइए समझते हैं इस चीज़ को। देखो यहाँ पे क्या, in each of the following question find out which of the letter series follows the given rule. यानी इसमें से कौन सी लेटर सीरीज है जो ये रूल गिवन है उसको फॉलो कर रही है। अब देखो यहाँ पे रूल क्या है, हर एक क्वेश्चन में आपको कुछ रूल गिवन होगा और उसको फॉलो करते हुए आपको अपने ऑप्शन को फाइंड आउट करना है। देखो यहाँ पे क्या है, number of letter skipped in between adjacent letter in the series is two. यानी यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो एडजेसेंट लेटर है, जैसे एम और पी है, इसके बीच में जो, ये जो एडजेसेंट लेटर है इनके बीच में कितने वर्ड, कितने वर्ड क्या हो रहे हैं, स्किप किए गए हैं, दो वर्ड स्किप किए गए हैं। वही आपको बताना है कि हर एक उस वर्ड के बीच में क्या है, एडजेसेंट वर्ड के बीच में दो लेटर स्किप किए गए, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा वो ऑप्शन करेक्ट होगा। तो फाइंड आउट कर लेते हैं। देखो एम एन ओ पी, ठीक है, तो दो वर्ड इसमें मिसिंग है, एम एन ओ, एन और ओ इसमें मिसिंग है, फिर P Q R, Q R इसमें मिसिंग है, फिर एस आ गया, एस टी यू, फिर वी आया, फिर वी के बाद क्या था, यू वी डब्ल्यू एक्स, फिर वाई आया, फिर जेड ए, जेड ए दो वर्ड इसमें अभी मिसिंग है, फिर B A B C D, C D यहाँ पे मिसिंग है, फिर ई आएगा। तो ऑप्शन नंबर पहला इसमें क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया हमारा। ये ऑप्शन नंबर पहला ही हमारा क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है, क्योंकि इसमें हर एक वर्ड के बीच में क्या है, दो लेटर्स हमारे यानी दो अल्फ़ाबेट के स्किप किए गए हैं, ठीक है। इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं ताकि हमें श्योरिटी हो जाए। देखो S P Q R S T U, यहाँ पे सिर्फ एक वर्ड मिसिंग है, टी के बाद यू आ रहा है, बल्कि हमें तो कितने चाहिए थे, टू चाहिए थे, तो ऑप्शन नंबर बी सी क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। पी क्यू आर एस, यहाँ पे भी एक ही वर्ड मिसिंग है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया, गलत हो गया। यहाँ पे जेड ए बी सी आ रहा है, ठीक है, सी डी ई एफ, यहाँ पे तीन आ जा रहा है इसके बीच में, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, इसी में थोड़ा अच्छे से समझते हैं इस कॉन्सेप्ट को। देखो सेकंड क्वेश्चन में क्या गिवन है आपको, number of letter skipped in between the adjacent letter in the series are consecutive even numbers. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो आपके कॉन्जिक्यूटिव जो, जो एडजेसेंट वर्ड्स गिवन है यहाँ पे, यानी जो एडजेसेंट लेटर है इनके बीच में आपको इस पहले वाले में क्या था, दो का गैप था, अब क्या है एक इवन नंबर का गैप है। जैसे कि इवन नंबर क्या होते हैं, जैसे टू हो गया, फोर हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, इस तरह का गैप है इनके बीच में, है ना। अब आपको फाइंड आउट करना है कि वो कौन सा नंबर, कौन सा वर्ड होगा इनमें, इन ऑप्शंस में से। तो देखो जरा पहला ही चेक करते हैं, ए बी सी डी, यानी इसके बीच में ए और डी के बीच में कितने हैं, दो वर्ड का गैप है है ना? दो वर्ड का गैप है। फिर है A B C D E F G H I यानी चार। फिर चार का गैप है। फिर देखो H I J K L M N O P यानी छः का गैप है, ठीक है? फिर यहाँ पे P Q R S T U V W X Y यानी एट का गैप है। कितना गैप है? एट का गैप है। तो यही हमें गिवन था कि टू फोर सिक्स एट यानी इवन नंबर के गैप में होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया और ऑप्शन आपको चेक करने की भी इवन ज़रूरत नहीं है, ठीक है? फिर भी आप एक कन्फर्मिटी के लिए अगर आप चेक करना चाहते हो तो सेकंड ऑप्शन चेक कर लो जरा। देखो यहाँ पे सी के बाद डी आ रहा है तो यहाँ पे तो एक ही आ रहा है, एक क्या हमारा इवन नंबर है? नहीं है, तो ये तो गलत हो गया। सी डी ई एफ यहाँ पे भी एक ही आ रहा है तो ये भी क्या हो गया? गलत हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद है हम हमारा G I H I J A F G H I यहाँ पे भी एक ही आ रहा है तो ये भी क्या हो गया? गलत हो गया, ठीक है। तीनों ऑप्शन गलत है, ये ऑप्शन क्या है हमारा? राइट है, ठीक है। तो अब एक और क्वेश्चन देखते हैं और इसी के साथ इस टाइप को भी हम क्या करते हैं? ओवर करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो, इसमें number of letter skipped between adjacent letter in the series is in the order of two five seven और टेन। पिछले वाले में हम इवन नंबर का एक ऑर्डर देखा था, अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, जो गैप है इन इन लेटर्स के बीच में वो क्या होना चाहिए, टू फाइव सेवन और टेन का होना चाहिए। तो अब आप फाइंड आउट करो जरा इसमें। देखो पहला क्वेश्चन देखते हैं, पहला ऑप्शन देखते हैं सी डी ई, तो इसमें तो एक ही का गैप है तो ये तो हो नहीं सकता, तो गलत है। F G H I J K L M N यानी यहाँ पे है पूरा सेवन का गैप, तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। फिर यहाँ वाला देखो P Q R S T, यानी यहाँ पे टू का गैप है, ठीक है। S T U V W X Y, ठीक है, फोर और जेड, ठीक है, फोर फाइव, यहाँ पे क्या हो गया, फाइव हो गया। फिर Z A B C D E F G H यानी सेवन हो गया। H I J K L M N O P Q R S, ठीक है, तो क्या हो गया आपका टेन हो गया, ठीक है। तो यही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया क्योंकि इसमें टू फाइव सेवन टेन का पैटर्न चल रहा है और हमें वही फाइंड आउट करना था। ऑप्शन नंबर डी तो ही गलत ही होगा इसमें, ठीक है। चलो तो ये इसके साथ हमने क्या किया, टाइप फोर डिटेक्ट डिटेक्शन बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमने डिस्कस कर लिए। आज की वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट जो वीडियो में होगी इसके सिर्फ अब दो टाइप बच चुके हैं, टाइप फिफ्थ और टाइप सिक्स्थ, वो डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए have a nice day, bye.